हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास कक्षा 10 का विज्ञान का अध्याय नंबर 6 और हमारे अध्याय का नाम है jaiv prakram. इंग्लिश में आप कह सकते हो लाइफ प्रोसेसेस। तो आज हमें jaiv prakram के बारे में पढ़ना है और सब बच्चे बिल्कुल ध्यान से समझेंगे इस पूरे चैप्टर को। तो सबसे पहला हमारा टारगेट ये है, jaiv prakram का क्या अर्थ होता है। तो हमें सबसे पहले समझना है jaiv prakram किसे कहते हैं। तो आपको पता है कि जितने भी सजीव हैं उनके शरीर में कुछ विशेष प्रकार की क्रियाएं होती रहती हैं और उन विशेष प्रकार की क्रियाओं को ही हम कहते हैं jaiv prakram या जैविक क्रियाएं। तो आप उत्तर में लिख सकते हो सजीवों में होने वाले प्रक्रम या क्रियाएं। जैसे कौन-कौन से प्रक्रम होते हैं, जैसे पोषण है, पोषण सजीवों में ही होता है। पोषण का मतलब होता है भोजन करना, भोजन को ग्रहण करना। जैसे नंबर 2 पर श्वसन भी एक जैव प्रक्रम है। नंबर 3 वहन भी एक जैव प्रक्रम है। वहन या परिवहन, यानी शरीर के अंदर किसी वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना, इसे कहते हैं वहन या परिवहन। उत्सर्जन भी एक जैव प्रक्रम है। उत्सर्जन का मतलब होता है हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना। जनन भी एक जैव प्रक्रम है। जनन को आप प्रजनन भी कह सकते हो। जनन या प्रजनन का मतलब होता है अपने जैसे गुणों वाली संतान को उत्पन्न करना। नंबर 6 संवेदनशीलता भी एक जैव प्रक्रम है। संवेदनशीलता का मतलब होता है बाहरी उद्दीपनों के प्रति प्रतिक्रिया दिखाना या एक्शन दिखाना। नंबर 7 अनुरक्षण या रखरखाव, अपने शरीर को सुरक्षित रखना, बाहरी वातावरण के साथ तालमेल से अपने शरीर को रखना, इसे हम कहते हैं अनुरक्षण। तो इन 7 जैव प्रक्रमों का हमें इस चैप्टर में अध्ययन करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन 7 प्रक्रमों को पढ़ने से पहले कि जैव रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होती हैं। हमारा अगला टारगेट है जैव रासायनिक अभिक्रियाएं, या इंग्लिश में आप कह सकते हो बायोकेमिकल रिएक्शंस। जैव रासायनिक अभिक्रियाओं का मतलब होता है जीवों में होने वाली रासायनिक अभिक्रियाएं। अब जैसे हमने पढ़े जैव प्रक्रम और 7 प्रकार के जैव प्रक्रम हमने पढ़े।
उनमें से यदि किसी एक जैव प्रक्रम में अंदर आप जाके स्टडी करोगे, एक जैव प्रक्रम के बारे में अध्ययन करोगे, तो आपको पता चलेगा कि हर एक जैव प्रक्रम में बहुत सारी रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, केमिकल रिएक्शंस होती हैं, और उन शरीर के अंदर, सजीवों के अंदर या जीवों के अंदर होने वाली जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, जो किसी जैव प्रक्रम को चलाती हैं, उन रासायनिक अभिक्रियाओं को हम कहते हैं जैव रासायनिक अभिक्रियाएं। और आपको एक बात पता होनी चाहिए कि ये यदि कोई पूछता है कि जैव रासायनिक अभिक्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं, तो आपका जवाब होना चाहिए कि जैव रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं कितने प्रकार की, दो प्रकार की। इनमें से पहली तो होती हैं अपचयी क्रियाएं और एक होती हैं उपचयी अभिक्रियाएं या क्रियाएं कह दो। अपचयी क्रियाओं का मतलब होता है टूटने वाली क्रियाएं, जिनमें बड़े अणुओं का छोटे अणुओं में टूटना होता है। यदि कोई आपसे पूछता है अपचयी क्रियाएं किसे कहते हैं, तो आप कहोगे कि मनुष्य के शरीर में या सजीवों के शरीर में होने वाली वो जैव रासायनिक अभिक्रिया जिसमें बड़े अणु छोटे अणुओं में टूटते हैं। जैसे पाचन, पाचन में आप बड़े-बड़े निवाले टुकड़े खाते हो और वो पाचन की क्रिया में वे बड़े टुकड़े, बड़े अणु छोटे-छोटे टुकड़ों में या छोटे-छोटे अणुओं में टूट जाते हैं और आप कहते हो कि हमारा भोजन पच गया है। तो पाचन का मतलब होता है बड़े अणुओं का छोटे अणुओं में टूटना, और ये एक अपचयी क्रिया है। इसी प्रकार श्वसन में भी बड़े अणु छोटे अणुओं में टूटते हैं, या फिर आप कह सकते हो कि जटिल अणु सरल अणुओं में टूटते हैं, और श्वसन भी एक अपचयी क्रिया है। ठीक है। नंबर दो, उपचयी क्रियाएं। उपचयी क्रियाएं अपचयी क्रियाओं की जस्ट उल्टी हैं। यानी अपचयी क्रियाओं में तो हमने पढ़ा कि बड़े अणु छोटे अणुओं में टूट जाएंगे। इसी तरीके से आप ध्यान रखोगे उपचयी क्रियाओं में क्या होगा, छोटे अणु आपस में मिलकर बड़े अणुओं का निर्माण करेंगे। तो छोटे अणुओं से मिलकर बड़े अणुओं का बनना, तो छोटे अणु जब आपस में मिलते हैं तो बड़े अणुओं का निर्माण होता है, और ऐसी क्रियाओं को हम कहते हैं उपचयी क्रियाएं। जैसे प्रकाश संश्लेषण एक उपचयी क्रिया है, वसा और प्रोटीन का संश्लेषण भी एक उपचयी क्रिया है। अब हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की। यहाँ आप देख रहे हो एक हेडिंग लिखा हुआ है ग्रीन कलर से, नोट। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। अपचय को हम इंग्लिश में कहते हैं कैटाबॉलिज्म और उपचय को हम कहते हैं एनाबॉलिज्म। और जब कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों क्रियाएं एक साथ हमारे शरीर में चलती हैं, भाई हमारे शरीर में बहुत सारी तो बनने वाली क्रियाएं चलती रहती हैं लगातार, और बहुत सारी बिगड़ने वाली क्रियाएं चलती रहती हैं लगातार। यहाँ बिगड़ने से तात्पर्य है टूटने का।
हमारे शरीर में बहुत सारी बनने वाली रिएक्शंस, यानी जब सरल अणु आपस में मिलकर जटिल अणुओं का निर्माण करते हैं तो ऐसी अभिक्रियाओं को कहते हैं बनने वाली रिएक्शंस, वो भी चलती रहती हैं। साथ ही साथ हमारे शरीर में ऐसे भी बहुत सारे रिएक्शंस चलते हैं जिसमें टूटना होता है, यानी बड़े अणु छोटे अणुओं में टूटते हैं, यानी जटिल अणु सरल अणुओं में टूटते हैं। तो कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों को यदि हम मिला देते हैं तो बनता है मेटाबॉलिज्म, यानी अपचय और उपचय दोनों प्रकार की क्रियाएं जब सम्मिलित रूप से इन्हें कुछ कहा जाता है कॉमनली, तो इन्हें आप कहोगे उपापचय। ये उपापचय के दो हिस्से हैं, उपापचय कहो या फिर कहो मेटाबॉलिज्म। तो यदि कोई मेरे से पूछता है ना कि उपापचय किसे कहते हैं, तो मेरा जवाब क्या होता है? मेरा जवाब होता है सरल भाषा में मैं कहूंगा कि किसी भी जीव के शरीर में बहुत सारी बनने और बिगड़ने की क्रियाएं चलती रहती हैं और इन बनने और बिगड़ने वाली क्रियाओं को कुल मिलाकर या सम्मिलित रूप से उपापचय कहते हैं। तो इन्हें कहते हैं हम उपापचय, ध्यान रखोगे, या इंग्लिश में आप कह सकते हो मेटाबॉलिज्म। और किसी भी मनुष्य या किसी भी जीव या किसी भी सजीव, चाहे वो कोई पेड़ पौधा है या जंतु, यदि उसका मेटाबॉलिज्म माने उपापचय बहुत तेजी से काम करता है, यानी उसके शरीर में बनने और बिगड़ने की क्रियाएं बहुत तेजी से होती है ना, तो समझो वो बहुत स्वस्थ होगा, वो हेल्दी होगा। यदि आपका मेटाबॉलिज्म, आपका उपापचय बहुत अच्छा है, आपके शरीर में बनने की क्रियाएं और बिगड़ने की क्रियाएं अर्थात अपचय और उपचय दोनों बहुत मस्त तरीके से चलते हैं, तो समझ जाओ कि आप बिल्कुल स्वस्थ हो। ठीक है। और स्वस्थ करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि मेटाबॉलिज्म के रेट को बढ़ा दो बस किसी तरीके से। बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसा ही करते हैं कि कोई पेशेंट जब उनके पास ऐसा आता है जिसे जल्दी ठीक करना होता है, तो वे पेशेंट को ऐसी दवाई देते हैं जिससे उसका उपापचय अर्थात मेटाबॉलिज्म का रेट बढ़ जाता है, यानी उसकी स्पीड बढ़ जाती है मेटाबॉलिज्म की। हालांकि वे दवाइयाँ बहुत हानिकारक हैं फ्यूचर के लिए। उन दवाइयों को हम कहते हैं स्टीरॉइड्स। तो स्टीरॉइड्स एक ऐसी दवाई है जिससे मनुष्य के शरीर का जो मेटाबॉलिज्म का रेट है, उपापचय का दर है, वो बहुत तेजी से बढ़ जाता है। तो शरीर में फिर इम्प्रूवमेंट भी तेजी से होता है और जो पेशेंट है, जो मरीज है, उसे बहुत अच्छा लगता है और वो कहता है डॉक्टर साहब तो बहुत अच्छे हैं, क्योंकि डॉक्टर साहब ने उसे स्टीरॉयड दे दिया। और यदि मैं स्टीरॉयड ना दे के सही तरीके से उसे ठीक करते तो टाइम लगता। ठीक है, तो स्टीरॉयड मेटाबॉलिज्म के रेट को बहुत तेजी से बढ़ा देता है। कुछ लोगों को स्टीरॉयड खाने से उनका वजन बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा, पर स्टीरॉयड फ्यूचर के लिए खतरनाक होता है क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर एक रेजिस्टिविटी डेवलप कर देता है वो। ठीक है, तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम स्टीरॉयड से बचें।
तो बेटे यहाँ सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं पोषण की, न्यूट्रिशन की। हमने सात जैव प्रक्रम पढ़े ना, और सात जैव प्रक्रम में सबसे पहला हमारा है पोषण, या इंग्लिश में आप कह सकते हो न्यूट्रिशन। चलो पोषण या न्यूट्रिशन की बात करते हैं। न्यूट्रिशन का मतलब या पोषण का मतलब होता है भोजन को ग्रहण करना या पोषक तत्वों को ग्रहण करना। जीवों द्वारा भोजन या पोषक तत्वों को प्राप्त करने की क्रिया पोषण कहलाती है। सही है ना बात? यदि कोई मेरे से पूछेगा कि पोषण किसे कहते हैं तो मेरा जवाब होगा कि भोजन ग्रहण करना या पोषक तत्वों को ग्रहण करना। तो भोजन ग्रहण करना या पोषक तत्वों को ग्रहण करने को ही हम कहते हैं पोषण। अब अगला सवाल बच्चों के दिमाग में आता है कि सर हमें पोषण की आवश्यकता क्यों है या हमें भोजन की आवश्यकता क्यों है, मतलब क्या जरूरत है हमें भोजन करने की, या भोजन या पोषण हमारे शरीर के लिए क्यों जरूरी है। तो यहाँ लिखे हुए हैं कारण, हेडिंग है पोषण की आवश्यकता, क्यों जरूरी है खाना खाना या भोजन करना या पोषण। नंबर एक, ऊर्जा के लिए। आपको पता है कि दैनिक जीवन में आप बहुत सारे काम करते हो, ठीक है, और आपके शरीर के अंदर भी बहुत सारी जैविक क्रियाएं चलती हैं या जैव प्रक्रम चलते हैं, बहुत सारी जैव रासायनिक अभिक्रियाएं चलती हैं। उन सभी कामों के लिए जो डायरेक्टली आपको नजर आते हैं, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा, आपको नजर आ रहा कि मैं काम कर रहा, ठीक है, आप पढ़ाई कर रहे तो आपको लग रहा कि आप काम कर रहे हो, कार्य कर रहे हो। आप सुबह को स्कूल जा रहे, स्कूल से वापिस आ रहे, फिर कोचिंग में जा रहे, कोचिंग से वापिस आ रहे, आप घर के भी बहुत सारे काम कर रहे। इन सभी कामों को करते हुए बिल्कुल ऐसा ही लगता है कि हाँ हम कार्य कर रहे हैं। पर यदि एक व्यक्ति कुर्सी पे ही बैठा हुआ है सुबह से शाम तक, तो आप ऐसा मत सोचना कि वो कोई काम नहीं कर रहा है। उसके शरीर में बहुत सारे काम हो रहे हैं, जिन्हें हमने कहा था जैव प्रक्रम। उसके शरीर में तो बहुत सारे काम हो रहे हैं, उसे श्वसन क्रिया करनी पड़ रही, पाचन करना पड़ रहा, तो श्वसन और पाचन में भी तो ऊर्जा लगती है। तो इन सारी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो हमारे शरीर द्वारा कार्य किए जाते हैं या शरीर में जो बहुत सारे जैव प्रक्रम चलते हैं, उनके लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और वो ऊर्जा हमें कहाँ से मिलेगी? खाने से ही तो मिलेगी। नंबर दो, शारीरिक वृद्धि के लिए। भाई छोटा बच्चा दो किलो का या तीन किलो का या चार किलो का पैदा होता है, और वो जब पच्चीस तीस साल का हो जाता है, चालीस साल का, तो क्या वो तब भी दो तीन चार किलो का ही होता है? तब तो वो सौ किलो का होने के लिए तैयार होता है कि किसी तरह सौ किलो का हो जाऊं मैं, ठीक है। मतलब इसी तरीके से एक बीज जब अंकुरित होता है तो पौधा जब उससे उगता है तो पौधा कितना छोटा होता है, और जब वो पौधा पाँच छह साल का हो जाता है तो फिर तो वो पेड़ बन जाता है। तो शारीरिक वृद्धि सजीवों का एक लक्षण है।
और यदि किसी सजीव को भोजन मिलता रहेगा सही तरीके से, तभी तो उसका शरीर वृद्धि करेगा, और यदि उसे भोजन ही नहीं मिलेगा तो वृद्धि कहाँ से करेगा वो? इसका मतलब पोषण जो है शारीरिक वृद्धि के लिए भी बहुत जरूरी है। नंबर तीन, टूट फूट की मरम्मत के लिए। हमारे शरीर में लगातार टूटने की, टूट फूट की क्रियाएं होती रहती हैं। भाई आप टूट फूट उन्हें तो मानते हो कि आप कहीं दौड़ रहे, भाग रहे, खेल रहे, या फिर आप सड़क पे चलते हुए जा रहे या स्कूटर साइकिल से जा रहे और एक्सीडेंट हो गया, आपके चोट लग गई, खरोंच लग गई, खून निकल गया, हड्डी टूट गई। टूट फूट केवल यहाँ तक सीमित नहीं है। हम जो डेली रूटीन में नॉर्मल काम करते हैं, उस काम करने के दौरान भी हमारे शरीर की कोशिकाएं टूटती हैं। जैसे इस समय मैं बोल रहा हूं तो बोलते समय मेरे शरीर के जिन अंगों का प्रयोग हो रहा है, गले का प्रयोग हो रहा है, जीभ का प्रयोग हो रहा है, इसके अलावा मेरे फेस की जो मांसपेशियां हैं, मसल्स, उनका भी प्रयोग हो रहा। हिलते डुलते समय हाथ, पैर, गर्दन की मांसपेशियों का प्रयोग हो रहा। तो इन सभी मांसपेशियों के कार्य करने से इनकी जो कोशिकाएं हैं वे टूटती हैं। तो कोशिकाएं, आप साइकिल पे चलते हुए जा रहे, रास्ते में बहुत सारे गड्ढे लगे, तो उन गड्ढों के कारण भी आपके शरीर की बहुत सारी कोशिकाएं टूट फूट जाती हैं, पर वो चोट किसी को नजर तो नहीं आती। तो जो चोट एक्सटर्नली आपको लगी, बाह्य रूप से लगी, वो तो सारी दुनिया को नजर आ रही कि यहाँ पे टूट फूट हुई और इसकी मरम्मत के लिए ज्यादा खाने की आवश्यकता पड़ेगी, विशेष प्रकार के खाने की और दवाइयों की आवश्यकता पड़ेगी। पर कुछ टूट फूट ऐसी है जो 24 घंटे हमारे शरीर के अंदर लगी रहती है, कोशिकाएं लगातार टूटती फूटती रहती हैं और उन कोशिकाओं के टूट फूट की मरम्मत के लिए भी हमें भोजन की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, और बच्चों के अंदर ये टूट फूट ज्यादा होती है कोशिकाओं की, क्योंकि बच्चे फिजिकल वर्क ज्यादा करते हैं ना। यदि बड़ों के साथ बच्चों का कंपैरिजन करोगे तो बच्चे ज्यादा फिजिकल वर्क करते हैं, और ज्यादा फिजिकल वर्क का मतलब शारीरिक क्रियाकलाप ज्यादा होते हैं, बच्चे खेलते भी हैं ना। वैसे आजकल के बच्चे तो मोबाइल में ही खेल रहे हैं, पर कुछ बच्चे ऐसे हैं जो आउटडोर गेम्स भी खेलते हैं, आपको पता है। तो कुल मिला के बात यह है कि हमारे शरीर में टूट फूट लगातार चलती रहती है। कुछ तो ऐसी जो बाहर से दिखाई देती है वो तो कभी कभार है, पर जो इंटरनल कोशिकाओं की टूट फूट है वो लगातार चलती रहती है।
और उस टूट फूट की मरम्मत के लिए हमें भोजन की आवश्यकता है, हमें पोषण की आवश्यकता होती है। भोजन बहुत जरूरी है हमारे लिए। इसी तरीके से नंबर चार पर है रोगों से प्रतिरक्षा के लिए। आपको पता है कि हमारे शरीर में रोग हो जाते हैं और उन रोगों से बचाव के लिए भी हमारे शरीर में ऊर्जा होनी चाहिए बहुत ज़्यादा मात्रा में, भोजन की आवश्यकता इसलिए भी है। और यदि कोई रोग हो गया है, उस रोग से लड़ने के लिए भी ज़्यादा भोजन की आवश्यकता है। एक बात ध्यान रखना हमेशा, जब भी आप बीमार होते हो तो आपको ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाना है, ध्यान रखना। जब भी आपको कुछ भी बीमारी होती है, बुखार है, नज़ला है, जुकाम है, खांसी है, और भी बहुत सारी छोटी मोटी बीमारियां या बड़ी बड़ी बीमारियां, कुछ भी हो जाए तो समझो कि आपकी डोज बढ़ जानी चाहिए। यदि आप अपने डोज को नहीं बढ़ाओगे ना तो बीमार ज़्यादा दिनों तक रहोगे। आप बुखार में ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाया करो। यदि टेस्टी नहीं लग रहा तो उसमें नमक मिर्च और डाल ली और और खा लिया। ध्यान रखना इस बात का, यदि आपको जल्दी ठीक होना है तो खाना आपका बढ़ जाना चाहिए। अब हम बात करते हैं, ये जो टॉपिक इस बार हम डिस्कस करेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटे, बिल्कुल इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से समझना। हमारा टॉपिक है भोजन के मुख्य घटक, कि खाने में कौन-कौन सी चीजें होनी बहुत जरूरी हैं, जिन्हें आप कहते हो पोषक तत्व। तो भोजन के मुख्य घटक या फिर हम कह सकते हैं पोषक तत्व। तो हमारे भोजन में कौन-कौन से पोषक तत्व होने चाहिए, ये बहुत ही मजेदार चीज है और बच्चे इसे कभी याद नहीं कर पाते हैं, पर मैं इसे याद करने की एक बहुत बढ़िया ट्रिक बताऊंगा आपको। ध्यान रखना है आपको कि हमारे भोजन में कुल मिलाकर छह पोषक तत्व होने चाहिए। हमारे भोजन में कितने पोषक तत्व होने चाहिए? छह। और उन छह पोषक तत्वों को याद करने का ये ट्रिक है जो यहाँ लिखा हुआ है, देखो, प्रोची का खविज। क्या लिखा हुआ है? प्रोची का खविज। आप इस शब्द को रट लोगे बिल्कुल। प्रोची का खविज, प्रोची का खविज, प्रोची का खविज, प्रोची का खविज। अब देखो, प्रो, प्रो माने प्रोटीन। वैसे जो बच्चे गेम खेलते हैं उनके लिए प्रो का कुछ और ही मतलब होता है, ठीक है, ये एक राज की बात है। तो प्रो माने क्या होता है हमारे लिए? प्रोटीन। ची का मतलब होता है चिकनाई, चिकनाई का मतलब तेल या वसा, ये चिकनाई है। का, का का मतलब होता है कार्बोहाइड्रेट। ख का मतलब होता है खनिज लवण। वी का मतलब होता है विटामिन। और बेटे जय का मतलब नीचे देखो होता है जल।
कितनी चीजें हुई हैं? छह। तो इन छह चीजों को कहते हैं पोषक तत्व या भोजन के मुख्य घटक। हमारे खाने में ये छह चीजें जरूर होनी चाहिए और यदि खाने में हमारे ये छह चीजें हैं और सही मात्रा में हैं तो पक्की बात है हम स्वस्थ रहेंगे। और यदि छह चीजें ये हमारे खाने में नहीं हैं तो हम स्वस्थ नहीं रहेंगे। तो ध्यान रखोगे क्या शब्द है? प्रोची का खविज। प्रोची का खविज मेरे साथ बोल लो, कमेंट बॉक्स में लिखो प्रोची का खविज, प्रोची का खविज। अब अगला सवाल, सर प्रोटीन क्यों जरूरी है हमारे लिए? प्रोटीन हमारे लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि प्रोटीन होता है निर्माणकारी, यानी प्रोटीन हमारे शरीर में कोशिकाओं की, नई कोशिकाओं का निर्माण करता है और टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत करता है। जब भी हमारी हड्डी टूटती है या हमें चोट लगती है तो डॉक्टर साहब हमें कहते हैं कि प्रोटीन लो ज्यादा से ज्यादा, दूध पियो, पनीर खाओ, ठीक है। तो प्रोटीन निर्माणकारी है, बढ़ते हुए बच्चों के लिए बहुत जरूरी है प्रोटीन। जितना ज्यादा प्रोटीन आप भोजन में लोगे आपका शरीर में उतना ज्यादा कोशिकाओं की संख्या बढ़ेगी, कोशिका विभाजन की स्पीड बढ़ेगी और आपका शरीर उतनी तेजी से वृद्धि करेगा। नॉर्मली आपने एक बात सुनी होगी कि जो बच्चे जिम में जाते हैं ना, जिम एक्सरसाइज करते हैं जिम में जाकर, उनका जो जिम का ट्रेनर होता है वो प्रोटीन के डब्बे देता है बच्चों को कि आप इसे घोल घोल के दूध में और फिर पियो, प्रोटीन पियो। वो प्रोटीन इसलिए देता है क्योंकि प्रोटीन निर्माणकारी है, वो हमारे शरीर में कोशिका विभाजन की स्पीड बढ़ाता है, जिससे कोशिकाओं की संख्या लगातार बढ़ती है और कोशिकाओं की संख्या लगातार बढ़ने से हमारे शरीर में वृद्धि होती है। बढ़ते हुए बच्चों के लिए प्रोटीन बहुत जरूरी है। पता चल गया प्रोटीन क्यों जरूरी है? सिर्फ बात यहाँ तक सीमित नहीं है, मैं प्रोटीन के बारे में और भी बहुत सारी बातें आपको सिखाऊंगा। नंबर दो, चिकनाई। चिकनाई का मतलब वसा या तेल, घी तेल। इनकी आवश्यकता क्यों होती है? ये हमें प्रदान करते हैं ऊर्जा, इनसे हमें ऊर्जा मिलती है। और यदि जरूरत से ज्यादा आप चिकनाई खा रहे हैं ना, तो जितनी ऊर्जा की आवश्यकता है वो तो मिल जाएगी, और जो एक्स्ट्रा आपने चिकनाई खाई वो आपके शरीर में चर्बी के रूप में जमा होती रहेगी और मोटापा बढ़ता रहेगा। तो जितनी आवश्यकता है उतनी चिकनाई हमें खानी चाहिए। यदि कोई बच्चा पतला है, पतला दुबला है, हडियल है, तो उसे चिकनाई ज्यादा खानी चाहिए, वसा तेल ज्यादा खाना चाहिए। और यदि कोई मोटा ताजा है तो उसे चिकनाई कम खानी चाहिए, ठीक है। जिसका एनर्जी कंजप्शन ज़्यादा है, ऊर्जा की खपत ज़्यादा है। जैसे आप जिम में जा रहे या फिर आप रेस लगा रहे, दौड़ लगा रहे, फिजिकल गेम्स खेल रहे आप, तो उसमें आपको चिकनाई की ज़्यादा जरूरत होती है क्योंकि इससे हमें ऊर्जा मिलती है। तीसरे नंबर पे आता है बेटे कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट से भी हमें क्या मिलती है? ऊर्जा। कार्बोहाइड्रेट से भी हमें ऊर्जा मिलती है। चौथा है खनिज लवण। खनिज लवण से हमें प्रतिरक्षा मिलती है। प्रतिरक्षा का मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता या इम्यूनिटी। खनिज लवण हमारे शरीर के अंदर बीमारियों से लड़ने की क्षमता उत्पन्न करते हैं। और बेटे विटामिन भी प्रतिरक्षा के कारण ही लेने होते हैं। विटामिन भी अलग-अलग बीमारियों से लड़ने की क्षमता उत्पन्न करते हैं हमारे शरीर के अंदर। और नंबर छह पर है जल। आपको पता है कि जल ही जीवन है, जल तो इन सारी चीजों के लिए माध्यम है। आपको पता है कि यदि हम पानी नहीं पिएंगे तो हमारे शरीर की सारी जैविक क्रियाएं ठप हो जाएंगी और हमारा खून भी गाढ़ा हो जाएगा। खून गाढ़ा हो जाएगा तो उसका नलियों में बहना मुश्किल हो जाएगा, और जब खून की नलियों में खून सही तरीके से नहीं बहेगा तो ट्रांसपोर्टेशन रुक जाएगा, ऑक्सीजन कैरी नहीं हो पाएगी, ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी जहां उसे पहुंचना है, और ग्लूकोज नहीं पहुंच पाएगा जहां उसे पहुंचना है, एनर्जी नहीं पहुंच पाएगी जहां उसे पहुंचना है। तो ट्रांसपोर्टेशन का मुख्य कार्य खून के द्वारा, ब्लड के द्वारा ही होता है। और ब्लड के लिए माध्यम क्या है? पानी। तो पानी तो बहुत जरूरी चीज है, पानी बहुत सारी चीजों में जरूरी है। क्यों है आगे हम डिस्कस करेंगे। यहाँ तक हमने डिस्कस किया है कि यदि कोई पूछेगा कि भोजन के मुख्य घटक बताओ या पोषक तत्व बताओ कौन-कौन से हैं, तो हमें सिर्फ ये शब्द याद रखना है, प्रोचिका खविज। प्रो माने प्रोटीन, ची माने चिकनाई, का माने कार्बोहाइड्रेट, ख माने खनिज लवण, वी माने विटामिन और जय माने जल। ये छह के छह क्या काम करते हैं वो नीचे मैंने आपको समझा दिया। ठीक है, सारे नोट्स आपको पीडीएफ पर मिल जाएंगे, यहाँ आपको लिखने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, आपको सिर्फ इसमें समझना है जो चीज मैं आपको समझा रहा हूँ। तो प्रोचिका खविज में सबसे पहले आता है प्रो, प्रो माने प्रोटीन। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे यहाँ प्रोटीन के बारे में। प्रोटीन, तो यदि कोई हमारे से पूछता है कि प्रोटीन किसे कहते हैं, तो आप बताओगे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन व नाइट्रोजन से बनने वाले कार्बनिक यौगिक। ऐसे कार्बनिक यौगिक जो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन व नाइट्रोजन से बनते हैं उन्हें हम प्रोटीन कहते हैं। फिर उसने पूछा कि प्रोटीन के स्रोत कहाँ हैं, क्या स्रोत हैं, कहाँ से मिलता है प्रोटीन। तो बेटे प्रोटीन मांस से मिलता है, मछली से, दूध, अंडा, पनीर, दाल, गेहूं, मूंगफली, बादाम, ये जितने भी इसमें यहाँ तक जो है ना पनीर तक, ये तो सब जंतुओं से मिलने वाले प्रोटीन के स्रोत हैं। और उसके बाद वनस्पति से मिलने वाले प्रोटीन के स्रोत हैं। वैसे मैं आपकी नॉलेज के लिए बताता हूँ, सबसे ज़्यादा प्रोटीन दालों में होता है, और दालों में भी दाल सोयाबीन की दाल।
सोयाबीन में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है। सोयाबीन की दाल बोल रहा हूं, सोयाबीन की बड़िया नहीं बोल रहा हूं जो आप खिचड़ी में डालते हो या फिर जो आप चाउमीन में डालते हो, वे सोयाबीन की बड़ियां हैं, ठीक है। सोयाबीन की खली है वो। जब सोयाबीन का तेल निकाल देते हैं ना, और उसके अंदर जो बचता है ठोस पदार्थ जिसे हम कहते हैं खल, तो खल कहो या खली कहो एक ही बात है। पर हम सोयाबीन की बड़ियों की बात नहीं कर रहे बेटे, हम बात कर रहे हैं सोयाबीन की दाल की, सबसे ज्यादा प्रोटीन। तो ये प्रोटीन के स्रोत हैं। प्रोटीन चाहिए तो दाल, दूध, ठीक है, पनीर, दही, दूध और दूध से बनने वाले जितने भी प्रोडक्ट हैं सब में प्रोटीन है। सारी दालों में प्रोटीन है, फलीदार जितनी भी सब्जियां हैं उनमें भी प्रोटीन मिल जाता है। अगली बात करते हैं प्रोटीन के उपयोग। प्रोटीन के उपयोग, वैसे मैंने एक उपयोग आपको पीछे डिस्कस कर लिया आपके साथ, पर प्रोटीन के उपयोग में हम बात करेंगे जीव द्रव्य का निर्माण। भाई हमारा जो शरीर है, शरीर में बहुत सारे क्या हैं बताओ? शरीर में बेटे, हमारे शरीर में अंग हैं, अंग, ठीक है। हमारे शरीर में क्या है? अंग, पता है ना आपको, पार्ट्स, बॉडी पार्ट्स। और अंग में क्या है? अंग किन से मिलके बने हैं? शरीर तो अंगों से मिलके बना है, अंग किससे मिलके बने हैं? अंग बने हैं ऊतकों से मिलकर, ऊतक, टिश्यू, ऊतक से मिलके बने हैं ना अंग। और ऊतक किससे मिलके बने हैं? कोशिकाओं से, सेल्स। कोशिका को क्या कहते हैं? सेल। और कोशिकाओं के अंदर एक लिक्विड भरा होता है। कोशिकाओं के अंदर जितना भी मामला है ना, चाहे वो तरल है चाहे वो ठोस है, उसे ही हम कहते हैं जीव द्रव्य। क्या कहते हैं? जीव द्रव्य। अब जीव द्रव्य को कुछ लोग कहते हैं कोशिका द्रव्य। उसके अंदर बहुत सारे कोशिकांग होते हैं। कोशिका जैसे केंद्रक है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, जैसे गोल्जी काय है, जैसे लवक हैं, ठीक है, जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, जैसे रिक्तिका है, ये सारे कोशिकांग हैं, कोशिका के अंग। तो कोशिका के अंदर आपको पता चल गया कि कोशिका के अंदर जितना भी माल मसाला है <clears throat> उसे ही हम कुल मिलाकर कहते हैं जीव द्रव्य। तो प्रोटीन जितना ज्यादा लोगे ना, आपने खाने में जितना ज्यादा प्रोटीन लिया, एक मिनट सुनो, मान लो आप खाने में बहुत ज्यादा प्रोटीन ले रहे हो, तो प्रोटीन जितना ज्यादा आप खाने में लोगे उतना ही ज्यादा आपका क्या बनेगा? जीव द्रव्य उतना ही ज्यादा बनेगा। और जीव द्रव्य जितना ज्यादा बनेगा, कोशिका पहले तो पहले तो थी छोटी सी कोशिका, अब आप जीव द्रव्य बढ़ने से कोशिका का साइज बढ़ गया, साइज बढ़ने से फिर इसमें कोशिका में विभाजन होगा, बीच में से टूट जाएगी और दो कोशिकाएं बन जाएंगी। और फिर ये दोनों भी, आप जब लगातार प्रोटीन ले रहे तो ये भी दोनों मोटी होना शुरू हो जाएंगी और फिर ये भी बीच में से टूट जाएंगी। कोशिका विभाजन से फिर दो कोशिकाएं इससे बनेगी और दो कोशिकाएं इससे बनेगी। मतलब कहने की बात यह है कि आप खाने में जितना ज्यादा प्रोटीन लोगे, आपकी कोशिकाओं में जीव द्रव्य उतना ज्यादा बढ़ेगा, और जीव द्रव्य जितना ज्यादा बढ़ेगा है उतना ही ज्यादा कोशिका का साइज बढ़ेगा, और कोशिका का साइज जितना बढ़ेगा उसमें फिर टूटने का प्रोसेस उतना तेज होगा, कोशिका विभाजन की स्पीड बढ़ेगी। और कोशिका विभाजन जितना जल्दी जल्दी होगा ना, आपके शरीर का आकार उतना जल्दी जल्दी बढ़ेगा। समझ रहे हैं ना आप? ध्यान रखना इस चीज को। अगली बात करते हैं, चलो आपको पता चल गया जीव द्रव्य का निर्माण होता है प्रोटीन से। एंजाइमों का निर्माण, हमारे शरीर में जो जैविक क्रियाएं हैं उन्हें चलाने के लिए विशेष प्रकार के रासायनिक पदार्थों की आवश्यकता होती है जो हमारे शरीर में ही बनते हैं, और ये रासायनिक पदार्थ उन अभिक्रियाओं की गति को बढ़ाने के लिए हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं छोटा सा। हम जो खाना खाते हैं ना, वो हमारा खाना चार घंटे में पच जाता है, हमारा खाना चार घंटे में डाइजेस्ट हो जाता है, पता है ना आपको? हमेशा डॉक्टर भी कहते हैं कि यह खुराक और इस खुराक, दो खुराक के बीच चार घंटे का अंतर रखना, चार चार घंटे के बाद आपको दवाई लेनी है, क्योंकि डॉक्टर को भी पता है कि एक बार का खाना डाइजेस्ट होने में चार घंटे लगते हैं। और इसलिए लगते हैं क्योंकि डाइजेशन प्रोसेस में there are so many types of enzymes, बहुत सारे एंजाइम्स हैं जो पाचन क्रिया में मदद करते हैं, पाचन क्रिया की स्पीड को बढ़ाते हैं। यदि मैं आपको कह दूं कि आप एक बार का खाना खाओ और आपके पेट में, आपके आहार नाल में एक भी एंजाइम नहीं छोड़ा गया, तो वो खाना पचने में कितना टाइम लगेगा? तो बेटे बिना एंजाइम के खाना, एक बारी का खाना पचने में बिना एंजाइम के बीस साल लग जाएंगे। एक टाइम का खाना डाइजेस्ट होने में बिना एंजाइम के बीस साल लगेंगे। अब आप खुद सोच लो एंजाइम का कितना बड़ा रोल है हमारे शरीर में होने वाली जैविक क्रियाओं की स्पीड फास्ट करने में। ठीक है, समझ रहे हैं ना आप? तो एंजाइम के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्लास ट्वेल्थ में तो मैं इसका पूरा पोस्टमार्टम कर दूंगा एंजाइम का, कैसे काम करता है, कैसे होते हैं एंजाइम, ठीक है। पर यहाँ तो हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे आगे चल के। आपको पता होना चाहिए कि एंजाइम प्रोटीन से ही बनते हैं। यदि आप प्रोटीन सही मात्रा में नहीं लोगे तो आपकी बॉडी में एंजाइम ही नहीं बनने के, और एंजाइम नहीं बनने के तो आपका पाचन नहीं सही होने का। और पाचन तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया आपको, there are so many life processes, बहुत सारी जैव क्रियाएं हैं, जैव प्रक्रम हैं जो हमारे शरीर में होते हैं, और उन्हें चलाने के लिए, उनकी स्पीड को फास्ट करने के लिए एंजाइम्स की आवश्यकता होती है।
और एंजाइम हमारे शरीर को सही, स्वस्थ और सुचारू रूप से चलाने के लिए एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। तो एंजाइम भी प्रोटीन के ही बने होते हैं, ध्यान रखना। उसके बाद नंबर तीन पर आते हैं टूट फूट की मरम्मत। इसे तो मैंने अभी डिस्कस कर ही लिया था आपके साथ कि हमारे शरीर में जो एक्सटर्नल टूट फूट होती है, जो सारी दुनिया को दिखाई देती है कि हाँ भाई तेरे प्लस्तर चढ़ रहा, क्या हुआ था, ठीक है, ये पट्टी क्यों करवाई भाई तुमने। तो जो एक्सटर्नल चोट फूट है या टूट फूट है या चोट लगी आपको एक्सटर्नल, वो तो सारी दुनिया को नजर आती ही है। पर क्या हमारे शरीर के अंदर जो डेली हजारों लाखों करोड़ों कोशिकाएं टूट रही फूट रही, वो तो नहीं किसी को नजर आ रही? क्या उनकी मरम्मत की आवश्यकता नहीं है? है। उनकी मरम्मत के लिए कौन हेल्प करेगा? प्रोटीन। प्रोटीन ही हेल्प करता है उनकी मरम्मत के लिए, चाहे चोट डायरेक्ट लगी हुई हो, बाहरी चोट हो जो दिखाई देती है, और चाहे शरीर में टूटी फूटी कोशिकाएं हो उनकी मरम्मत करनी हो, तो प्रोटीन ही टूट फूट की मरम्मत करता है पूरी बॉडी में। नंबर चार पर आता है आवश्यकता पड़ने पर ऊर्जा स्रोत। आपको पता है कि प्रोटीन का मुख्य कार्य क्या है? प्रोटीन का मुख्य कार्य है टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत करना, शरीर में वृद्धि करना, यही तो काम है। पर यदि हमारे पास ऊर्जा का कोई स्रोत नहीं है, हमारी बॉडी में एनर्जी की कमी है, तो मुसीबत पड़ने पर प्रोटीन हमें ऊर्जा भी प्रदान करता है। वैसे अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक बात बताई कि ऊर्जा प्रदान करने की जिम्मेदारी दो के ऊपर है, एक तो चिकनाई के ऊपर और एक तो कार्बोहाइड्रेट के ऊपर। तेल या वसा एनर्जी देंगे या फिर कार्बोहाइड्रेट देगा एनर्जी, पर <laughs> इसके ऊपर भी जिम्मेदारी आ जाती है यदि वे अपनी जिम्मेदारी से दूर भागते हैं तो। नंबर पांच, एंटीबॉडीज का निर्माण। प्रोटीन ही एंटीबॉडीज का निर्माण करता है। एंटीबॉडीज किसे कहते हैं? एंटीबॉडीज किसी रोग से लड़ने के लिए विशेष प्रकार के अणु होते हैं जिनका निर्माण हमारे शरीर में होता है, उन्हें कहते हैं एंटीबॉडीज। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं छोटा सा एंटीबॉडीज को समझाने के लिए। मान लो एक बच्चा है, उसे चेचक की बीमारी हुई, चेचक या पॉक्स या माता, छोटी माता, बड़ी माता, चिकन पॉक्स, स्मॉल पॉक्स। तो जब उसे एक बार चेचक हो जाएगा ना, तो उसके शरीर में, उसके ब्लड में चेचक के रोग के वायरस के खिलाफ एंटीबॉडीज डेवलप हो जाएंगी। फिर भविष्य में उसे कभी चेचक नहीं होगा, उसे चेचक सिर्फ एक बार होगा। यदि उसके शरीर में भरपूर मात्रा में प्रोटीन उपलब्ध है तो उस प्रोटीन से ही एंटीबॉडीज बनेंगे। एंटीबॉडीज होते हैं किसी बीमारी को रोकने के लिए विशेष प्रकार के अणु।
जो हमारे शरीर के अंदर बनते हैं। जैसे मैं आपको कहूं कि हम किसी भी बीमारी के लिए वैक्सीन लगवाते हैं, जैसे कोरोना वैक्सीन, पोलियो वैक्सीन। तो ये वैक्सीन क्या करती हैं? वैक्सीन जो है बहुत हल्के माइल्ड वायरस होते हैं या बैक्टीरिया, जो भी बीमारी है, कुछ बीमारी वायरस से होती है, कुछ बैक्टीरिया से। जब बहुत माइल्ड वायरस हमारी बॉडी के अंदर एंट्री मारेगा, माइल्ड माने हल्का फुल्का, वो हमारी बॉडी के अंदर उन्होंने इंजेक्ट कर दिया, तो हमारी बॉडी के अंदर यदि प्रोटीन भरपूर मात्रा में उपलब्ध है तो हमारा प्रोटीन क्या करेगा, उस बीमारी के खिलाफ एंटीबॉडीज डेवलप करेगा, यानी एक विशेष बटालियन उतार देगा एकदम, और उस बटालियन में सैनिकों की संख्या लगातार बढ़ती रहेगी यदि प्रोटीन हमारी बॉडी में भरपूर मात्रा में है। तो उन्होंने <clears throat> बहुत हल्का फुल्का, बहुत कमजोर वायरस हमारी बॉडी के अंदर इंजेक्ट करा, और उसे इंजेक्ट करने से उसे इंजेक्ट करने से क्या हुआ, उसे इंजेक्ट करने से हमारी बॉडी के अंदर प्रोटीन की उपलब्धता के कारण उस बीमारी के वायरस से लड़ने के लिए एंटीबॉडीज बननी शुरू होगी। और वो एंटीबॉडीज क्या करेंगी, वे एंटीबॉडीज अपनी संख्या लगातार बढ़ाएंगी और हमारे शरीर में इतनी एंटीबॉडीज बन जाएंगी कि फ्यूचर में वो वायरस यदि हमारे ऊपर अटैक करता है ना, तो स्टार्टिंग फेज में ही उसे एंटीबॉडीज सब डैमेज कर देंगी। तो वैक्सीन ऐसे काम करती है। मतलब एक बार जैसे मान लो हमें किसी दूसरे देश के ऊपर अटैक करना, तो हमें उस दूसरे देश की सेना को दिखा दिया गया कि ऐसी है सेना, तो हम अपनी तैयारियां उस हिसाब से ही करेंगे। जैसे क्रिकेट मैच में एक टीम दूसरे टीम के साथ मैच करने से पहले उस दूसरे टीम के खिलाड़ियों को खेलते हुए देखती है वीडियोस में कि ये खिलाड़ी कैसी बॉल अच्छे तरीके से खेल पाता है और कौन सी बॉल को अच्छे तरीके से नहीं खेल पाता। तो एंटीबॉडीज किसके शरीर में बनेंगी? जिसके शरीर में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होगा। इसलिए प्रोटीन जरूरी है। यदि आपको वैक्सीन, आपने देखा कुछ आदमी ऐसे थे जिनकी बॉडी में वैक्सीन इंजेक्ट करी और वे वैक्सीन इंजेक्ट करके ही बीमार हो गए, कोरोना हो गया उन्हें। इसका मतलब उनकी बॉडी में एंटीबॉडीज डेवलप ही नहीं हुई। अब एंटीबॉडीज डेवलप ना होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, पर उनमें से एक कारण यह भी हो सकता है कि उसकी बॉडी में प्रोटीन की कमी हो। यदि उसकी बॉडी में प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता तो पक्की बात है एंटीबॉडीज बनती भरपूर मात्रा में, और वे उस हल्के फुल्के वायरस को डैमेज कर देती और फ्यूचर के लिए बहुत सारी एंटीबॉडीज उसकी बॉडी में बन जाती।
जो भविष्य में आने वाले वायरल अटैक का पहले से ही तैयारी रखती। छोटा बच्चा होता है ना, उसे बहुत सारी वैक्सीन दी जाती हैं, उसकी एज होती है कि अब इसे इसका टीका लगेगा, वैक्सीन को टीका भी कहते हैं। अब इसे इस मही, इतने महीने में टीका, इतने महीने में है, इतने महीने में है। तो वे जो टिक्के लगते हैं ना बच्चों के, वो वैक्सीन ही तो है, और वो माइल्ड वायरस या बैक्टीरिया होता है। उस समय बच्चा माँ का दूध पी रहा होता है और माँ के दूध में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, तो बच्चे के शरीर में एंटीबॉडीज डेवलप होती रहती हैं जब तक उसका वैक्सीनेशन होता है। ध्यान रखना इस चीज का, प्रोटीन से ही बनती हैं एंटीबॉडीज। अब हम अगली बात करेंगे, अगली बात हम करेंगे प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण की, यानी प्रोटीन और ऊर्जा से जो बीमारियां हमारे शरीर में, बच्चों के शरीर में होती हैं, उन्हें हम कहते हैं प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण। प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग, वे रोग जो प्रोटीन की कमी से होते हैं, प्रोटीन और ऊर्जा की कमी से, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वाशरकर की। क्वाशरकर आ जाता है पेपर में, मैंने बहुत सारे पॉइंट आपको बताए, इनमें से कुछ पॉइंट आप याद रख लेना, चार या पांच एग्जाम में लिखने के लिए। यदि एग्जाम में आता है क्वाशरकर क्या होता है, इसमें ध्यान से देखना बिल्कुल। क्वाशरकर में प्रोटीन की कमी से होता है ये रोग, और 12 महीने के बच्चे में होता है। माँ के दूध की अनियमितता के कारण होता है। यदि माँ का दूध कभी मिल रहा कभी नहीं मिल रहा तब होगा बच्चे को। इसमें बाजू व टांगे बहुत पतली हो जाती हैं बच्चे की। एक साल के बच्चे को होता है, सुन लेना ध्यान से, जब बच्चा माँ का दूध पी रहा होता है। प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर हो जाती है, बीमारियों से लड़ने की क्षमता उसकी कमजोर हो जाएगी, मानसिक मंदता हो जाएगी, दिमाग उसका सही काम नहीं करेगा, भूख कम लगेगी, अतिसार होगा यानी उल्टी दस्त होंगे, सूजन उसके आसपास पेट के सूजन आ सकती है, चिड़चिड़ापन वह उदास हो जाएगा, और बेटे उसके बाल जो हैं उनमें बिल्कुल भी चमक नहीं होगी, बाल उसके सूख जाएंगे बिल्कुल। यहाँ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, बाल सूखे। देखो ग्यारहवें नंबर पे देखो क्या लिखा हुआ है, बाल तो उसके हो जाएंगे कैसे, सूखे, और त्वचा पीली हो जाएगी, शुष्क हो जाएगी और कांतिहीन। कांतिहीन कहते हैं, कांति कहते हैं चमक को। छोटे बच्चों की स्किन कितनी शाइनिंग करती है, करती है ना शाइनिंग, चमक होती है छोटे बच्चों की स्किन में। सब चाहते हैं कि हमारी स्किन भी छोटे बच्चों जैसी हो जाए, पर यदि बच्चे को क्वाशरकर ये रोग है, उसका माँ का दूध उसे सही समय पर नहीं मिल रहा, तो उसकी त्वचा बिल्कुल ऐसी हो जाएगी जैसे बुढ़े आदमियों की होती है। बार बार कोल्ड क्रीम लगानी पड़ेगी।
इसी तरीके से दूसरा जो रोग हमें पढ़ना है वो पढ़ना है मेरिस्मस। इसे सूखा रोग भी कहते हैं। ऊर्जा की कमी से होता है, वैसे तो प्रोटीन इसका मुख्य कारण है, ऊर्जा की कमी से होता है। इसमें भी बच्चा बहुत कमजोर हो जाता है, उसका विकास रुक जाता है, यानी उसकी उम्र तो बढ़ती रहेगी पर बॉडी का साइज नहीं बढ़ेगा क्योंकि प्रोटीन की कमी है ना। छह महीने से बारह महीने तक ये बच्चों को होता है। जब बच्चा छह महीने का होगा या बारह महीने का, उसके आसपास ही ये बीमारी होती है। तो इसलिए माँ का दूध बच्चे को जरूर मिलना चाहिए भरपूर मात्रा में। कारण क्या है? माँ के दूध, माँ का दूध न मिलना। माँ का दूध यदि नहीं मिलता तो मेरेस्मस हो सकता है, उसे क्वाशरकर भी हो सकता है। कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली हो जाती है, यानी बीमारियों से लड़ने की क्षमता कमजोर हो जाती है उसकी। भूख कम लगती है, डायरिया हो जाता है। डायरिया तो पता है आपको, उल्टी दस्त। मानसिक मंदता, दिमाग कमजोर हो जाएगा, और जो उसकी दिल की धड़कन है ना, उसकी गति भी धीमी हो जाएगी, यानी उसकी नाड़ी जो है, नाड़ी तो कहते हैं इसे, नाड़ी, मंद नाड़ी। दसवें नंबर पे देखो क्या लिखा हुआ है, मंद नाड़ी। उसकी नाड़ी हो जाएगी मंद, यानी दिल की धड़कन स्लो, और सांस लेने की गति हो जाएगी तेज। क्यों हो जाएगी? क्योंकि एनर्जी की कमी आ गई ना उसके अंदर। एनर्जी चाहिए, और एनर्जी डेवलप करने के दो रास्ते हैं सिर्फ। पहला रास्ता एनर्जी डेवलप करने का कि उसका खाना जो है ना, उसका फूड वो अच्छी तरीके से डाइजेस्ट हो सके, और दूसरा है कि वो सांस ढंग से ले सके, ऑक्सीजन को कैरी कर सके। हमारी बॉडी में एनर्जी बनने का तरीका, मनुष्य की बात करें तो मनुष्य में एनर्जी बनाने के जिम्मेदार दो ही जैव प्रक्रम हैं। पहला तो है पाचन और दूसरा श्वसन। यदि किसी का पेट बिल्कुल सही है, पाचन बढ़िया होता है और उसकी श्वसन क्रिया बहुत अच्छी होती है, तो समझो वो स्वस्थ है, उसके अंदर कोई बीमारी नहीं आएगी। और यदि इन दोनों में से कोई सा भी एक गड़बड़ आ गया तो उसका स्वास्थ्य बिगड़ जाएगा, पक्की बात है। तो अपना पाचन अच्छा रखो और सांस लेने की स्पीड थोड़ी कम रखो, प्राणायाम करो जिससे लंबे समय तक आप अपने लंग्स में, फेफड़ों में ऑक्सीजन को भर सको। आगे डिस्कस करेंगे सारे टेक्निकल पॉइंट्स को इसी चैप्टर में। चलो अगली बात करते हैं। तो प्रो, प्रो के बाद क्या आता है? प्रो के बाद आता है ची। ची माने चिकनाई, चिकनाई या वसा या तेल की बात कर रहे हैं। यह भी कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन से बनने वाले कार्बनिक यौगिक हैं। इनके स्रोत क्या हैं? देखो इनके स्रोत की बात करते हैं। चलो इनके स्रोत हैं, इनके स्रोत हैं मक्खन से आपको चिकनाई मिलेगी, पनीर, दूध, घी, नारियल, बादाम, मूंगफली, सरसों।
इन सबसे आपको चिकनाई मिलेगी। उपयोग क्या है चिकनाई का? ऊर्जा स्रोत है, मैंने बताया था आपको, ऊर्जा स्रोत दो बताए थे, चिकनाई और कार्बोहाइड्रेट। ऊर्जा मिलेगी। संग्रहण, शरीर को आकृति देना। भाई यदि आप भोजन में, यदि आप भोजन में चिकनाई लोगे तो चिकनाई जितना ऊर्जा चाहिए उतनी तो देगा ही, पर उससे जो एक्स्ट्रा जितनी चिकनाई होगी, तेल या वसा, वो हमारे शरीर में इकट्ठी होती रहती है चर्बी के रूप में। और हड्डियों के ऊपर जब चर्बी चढ़ती है ना, तो तभी हमारा शरीर जो है उसे एक बढ़िया आकृति मिलती है, सुडौल शरीर बनता है। और यदि ऐसा हो जाए कि आपके शरीर पे हड्डियां तो हैं शरीर में, पर उनके ऊपर चर्बी बहुत कम है, जैसे पतले दुबले बच्चे होते हैं ना, हड्डियल बच्चे, हड्डियल, तो उनका शरीर में सोचते हैं यार मैं कब मोटा होऊंगा, कब मैं मोटा होऊंगा और कब मैं अच्छे कपड़े पहन पाऊंगा जिनकी फिटिंग अच्छी आए मेरे ऊपर। मैं तो कैसे ही कपड़े पहन लूं, फिटिंग अच्छी नहीं आती है, सब ढीले पिल्ले ही रहते हैं, ऐसे रहते हैं जैसे हैंगर के ऊपर टांग दिए हों। तो हमें ऐसे बच्चों को सलाह देनी चाहिए कि आप चिकनाई थोड़ा सही मात्रा में लो, तेल या वसा का प्रयोग करो जो शुद्ध हों और अच्छे हों, जैसे मक्खन, पनीर, दूध, घी, नारियल, बादाम, मूंगफली, सरसों, जो एग्जाम्पल यहाँ स्रोत में लिख रखे हैं हमने, ठीक है। तो ऐसी चीजें जो शुद्ध हैं उनका प्रयोग करने से आपका वजन बढ़ सकता है। पर जो पहले से ठीक है, मैं जरूरत से ज्यादा चिकनाई का प्रयोग ना करें, क्योंकि जरूरत से ज्यादा चिकनाई का प्रयोग ऐसे बच्चे करेंगे तो उनका मोटापा बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? मोटापा। ठीक है, ध्यान रखना, क्या बढ़ेगा? मोटापा। और फिर भी मोटे हो जाएंगे। तो जो मोटे बच्चे हैं वे ध्यान रखें कि चिकनाई का कम प्रयोग करें। नंबर तीन पर आते हैं, तीसरा उपयोग क्या है? तीसरा उपयोग है ताप नियंत्रण। भाई हमारे शरीर में जो चर्बी होती है वो ही हमारे शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल करती है। आपने एक बात देखी होगी, जो पतला आदमी होता है ना, पतला बच्चा हो या पतला आदमी, उसे सर्दी बहुत ज्यादा लगती है क्योंकि उसके शरीर में चर्बी बहुत कम है। और जो मोटा आदमी है उसे गर्मी बहुत ज्यादा लगती है। मोटा आदमी तो सर्दियों में खुश रहता है और जो पतला हड्डियल आदमी है वो गर्मियों में खुश रहता है। उससे पूछो, पतले से आदमी को, हड्डियल से आदमी को पूछो, वो कहेगा कि मेरे लिए तो गर्मियां सबसे अच्छी हैं। और जो मोटा आदमी होगा वो कहेगा कि मेरे लिए सर्दियां अच्छी हैं। ठीक है, क्योंकि जिसके शरीर में ज्यादा चर्बी होगी उसका टेम्परेचर ज्यादा होगा, और जिसके शरीर में चर्बी कम होगी उसका टेम्परेचर होगा कम। ठीक है, अगली बात, अगली बात ध्यान रखनी है कोशिका कला के निर्माण में। आपको पता है कोशिका कला को हम सेल मेम्ब्रेन भी कहते हैं, कोशिका झिल्ली भी कहते हैं।
कोशिका के <clears throat> बाहर की जो दीवार होती है ना, कवर, उसे कहते हैं कोशिका कला। तो कोशिका कला के निर्माण में भी हम कौन कौन सी चीज, कौन सा पोषक तत्व प्रयोग होता है? चिकनाई, तेल या वसा। ठीक है, प्रो ची का, का माने क्या होता है? का माने होता है कार्बोहाइड्रेट। अब कार्बोहाइड्रेट पढ़ेंगे तो कार्बोहाइड्रेट कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन से बनने वाले कार्बनिक यौगिक हैं। दो तरह के होते हैं, सरल कार्बोहाइड्रेट और जटिल कार्बोहाइड्रेट। क्लास ट्वेल्थ में तो मैं बहुत डिटेल में डिस्कस करूंगा दोनों को, अभी तो सिर्फ इतनी बात सुनो कि सरल तो मीठे होंगे और जटिल होंगे मीठे नहीं होंगे। ठीक है, सरल में जैसे आपका ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, सुक्रोज है, लैक्टोज है, ये सब मीठे हैं, सरल कार्बोहाइड्रेट हैं। इनके स्रोत क्या हैं? गन्ना, गन्ने से बनते हैं ये सब, चुकंदर, खजूर आदि। जटिल कार्बोहाइड्रेट में हम बात करेंगे मंड की। मंड को हम स्टार्च भी कहते हैं। वैसे ग्रामीण क्षेत्रों में मंड या स्टार्च को कहते हैं मांड। क्या कहते हैं? मांड। चावलों का मांड होता है ना, सुना होगा आपने, चावलों का मांड। आप जब खुले बर्तन में चावल को बनाते हो तो खुले बर्तन में चावल बनाने से वो जो पानी निकलता है ना सफेद रंग का, जो अलग करते हैं, खुले भिगोने से जो निकालते हैं अलग, और फिर उस सफेद पानी में चावलों का जो पानी होता है उस पानी में नमक मिला के, और नमक या कुछ लोग चीनी या शक्कर भी मिला लेते हैं, अपने टेस्ट की बात है, और उसे पीते हैं। फिर एनर्जी होती है उसके अंदर बहुत, कार्बोहाइड्रेट से एनर्जी मिलती है ना, छोटे बच्चों के लिए बहुत लाभदायक है। जो बच्चों के डॉक्टर होते हैं ना, चाइल्ड स्पेशलिस्ट, वे बहुत कहते हैं कि बच्चों को मांड देना चाहिए, एनर्जी होती है ना उसके अंदर। तो ध्यान रखना कि ये जो मंड है इसका नाम हमने बिगाड़ के मांड रख दिया, स्टार्च इसे इंग्लिश में कहते हैं। इसके स्रोत हैं आलू। भाई आलू जो है, आप आलू की सब्जी आज बनाओ, ठीक है, फ्रिज में रखो उसे, अगले दिन देखो गाढ़ी हो जाएगी या नहीं। गाढ़ी हो जाएगी ना आलू की सब्जी। आलू की सब्जी मैं तरी वाली सब्जी कह रहा हूं, ठीक है, जितने दिन रखोगे उतनी गाढ़ी हो जाएगी, क्योंकि आलूओं का जो स्टार्च है वो घुलता रहेगा उसकी तरी में। चावल, चावलों से तो मांड निकलता रहता है ना, चावल जो है उससे तो मांड बनाते ही हैं। अरबी, अरबी कह दो, या कुछ लोग कहते हैं गागली, और कुछ लोग कहते हैं गुइया। तो अरबी, अरबी भी, इसमें भी स्टार्च होता है बहुत। मक्का माने मक्की में होता है, मक्की जिसे भुट्टा कहते हैं, कुकड़ी, और साबूदाना, ये सब स्रोत हैं कार्बोहाइड्रेट में स्टार्च के। स्टार्च भी एक कार्बोहाइड्रेट है। अब बात करते हैं सर कार्बोहाइड्रेट के उपयोग क्या है। कार्बोहाइड्रेट के उपयोग के बारे में बात करें तो एक तो ऊर्जा प्रदान करता है, जैसे ग्लूकोज है, ग्लूकोज कोशिका का ईंधन है, कोशिका का ईंधन, कोशिका में जलने के लिए ऑक्सीजन किसे जलाएगा? ग्लूकोज को। कैसे जलाएगा वो मैं सिखाऊंगा आपको आगे, जब मैं श्वसन सिखाऊंगा, श्वसन, रेस्पिरेशन। अतिरिक्त ग्लूकोज, मान लो हमारे ब्लड में, आपको पता हमारे खून में ग्लूकोज होता है, कहां से आता है वो भी हम डिस्कस करेंगे इसी चैप्टर में। पर यदि ग्लूकोज जरूरत से ज्यादा है तो वो अतिरिक्त ग्लूकोज कहाँ जाता है, वो जो जरूरत से ज्यादा ग्लूकोज है वो कहाँ जाएगा? तो जरूरत से ज्यादा जो ग्लूकोज है ना, अतिरिक्त ग्लूकोज, वो ग्लाइकोजन में बदलकर यकृत में एकत्रित हो जाता है। और यदि वो फालतू का ग्लूकोज ग्लाइकोजन में ना बदले और यकृत में इकट्ठा ना हो तो वो फालतू का ग्लूकोज फिर खून में ही रहेगा और उस आदमी को बीमारी हो जाएगी, शुगर की बीमारी, इसे कहते हैं शुगर। जिसका फालतू का ग्लूकोज, हमारे ब्लड में ग्लूकोज है और यदि एक्स्ट्रा ग्लूकोज ग्लाइकोजन में बदलकर यकृत या लीवर में इकट्ठा हो जाता है वो तो आदमी नॉर्मल है, और जिसका एक्स्ट्रा ग्लूकोज ग्लाइकोजन में नहीं बदलता तो वो खून में ही पड़ा रहता है फिर ग्लूकोज, और वो फिर यूरिन के साथ बाहर आता है ग्लूकोज। यूरिन माने मूत्र, मूत्र के साथ वो बाहर निकलता है। तो ऐसे आदमी को कहते हैं कि आपको शुगर की बीमारी है, इस बीमारी को ही कहते हैं शुगर। या तो शुगर कहो या मधुमेह कहो या डायबिटीज कहो, ये बीमारी होती है। क्यों होती है डिस्कस करेंगे हम, बायोलॉजी में डिस्कस करेंगे आगे चल के। अगली बात कर लेते हैं पहले। अब बात करते हैं प्रोचीका, प्रोटीन, चिकनाई, कार्बोहाइड्रेट हो गया। चौथे नंबर पे क्या आता है? चौथे नंबर पे खविज, ख, खनिज लवण। खनिज लवण उपापचयी क्रियाओं के लिए आवश्यक। उपापचयी मैंने कहा था मेटाबॉलिज्म रिएक्शंस, बनने और बिगड़ने की क्रियाएं जो स्टीरॉयड से फास्ट हो जाती हैं, उनके लिए बहुत जरूरी है खनिज लवण। शरीर के अंगों के निर्माण में सहायक हैं खनिज लवण। कैल्शियम और फास्फोरस ये दोनों जरूरी हैं। ये कैल्शियम और फास्फोरस खनिज लवण ही हैं दोनों।
कैल्शियम और फास्फोरस जरूरी है दांत और हड्डियों के लिए। हमारे दांत और हड्डियां कैल्शियम और फास्फोरस से ही बने होते हैं। एफ ई लोहा जरूरी है हीमोग्लोबिन के लिए। ये एच बी होता है हीमोग्लोबिन का संकेत, ध्यान रखना। हीमोग्लोबिन कहाँ होता है? हमारे ब्लड में, हमारे खून में, ठीक है। कोई यदि आपसे पूछता है ना कि हमारा जो खून है वो हमारे खून का रंग लाल क्यों है, तो आप उसे जवाब दो कि खून का रंग, उसने पूछा कि ब्लड जो है, ब्लड, ब्लड खून, रुधिर, रक्त, लहू, इसका रंग लाल क्यों है? तो आपका जवाब होना चाहिए क्योंकि खून में होती है आरबीसी, रेड ब्लड कार्पेसल्स। फिर उसने सवाल पूछा आरबीसी का रंग लाल क्यों है, तो आपका जवाब होना चाहिए आरबीसी का रंग लाल इसलिए है क्योंकि आरबीसी में होता है हीमोग्लोबिन। फिर वो बहुत शातिर आदमी था, उसने पूछा हीमोग्लोबिन का रंग बताओ लाल क्यों होता है, तो आपको बताना है हीमोग्लोबिन का रंग लाल इसलिए होता है क्योंकि हीमोग्लोबिन में होता है आयरन, एफ ई। तो यदि किसी के शरीर में हीमोग्लोबिन कम है तो उसे लोहे की जरूरत है। लोहे की जरूरत ऐसे पूरी नहीं होगी कि आप एक पाव कील लेके आ जाओ, नेल्स कील, और उन्हें पानी के साथ निगलनी शुरू कर दो। वो लोहा नहीं चाहिए हमें। लोहा हमें शुद्ध अवस्था में चाहिए, उससे बनने वाले बहुत सारे उपकरण नहीं चाहिए, ध्यान रखना। तो लोहे का रंग लाल होता है, आपने देखा होगा लोहे को यदि गर्म करोगे तो रेड कलर का हो जाता है वो, पता है ना आपको। और वैसे भी रासायनिक विज्ञान में कक्षा बारह में मैं आपको बहुत डिटेल में समझाऊंगा, अभी तो आपको सिर्फ इतनी बात ध्यान रखनी है कि लोहा कहाँ जरूरी है, हीमोग्लोबिन के लिए। इसी आयरन की गोली दी जाती है बच्चों को, स्कूल्स में भी दी जाती है आयरन की गोली। आयरन माने लोहा, जिससे हीमोग्लोबिन उनमें अच्छा बने, और हीमोग्लोबिन ज्यादा होगा तो उनके शरीर में खून की कमी नहीं होगी, एनीमिया नहीं होगा, रक्त अल्पता नहीं होगी। आयोडीन, आयोडीन भी एक खनिज लवण है, इसकी जरूरत पड़ती है थायरोक्सिन के निर्माण में। अब ये थायरोक्सिन क्या है, ये एक हार्मोन है, इसे भी हम अगले चैप्टर में डिस्कस करेंगे थायरोक्सिन को, ठीक है। थायराइड ग्रंथि से संबंधित है। तो ये है खनिज लवण, जैसे कैल्शियम है, फास्फोरस है, लोहा है, आयोडीन है, ये सब क्या है, खनिज लवण। खनिज लवण को हम इंग्लिश में कहते हैं मिनरल्स। ये सब मिनरल्स हैं, जरूरी हैं हमारे शरीर के लिए। तो हम पहुंचे हैं प्रो ची का ख, ख के बाद आता है व विटामिन, वी खविज विटामिन।
ध्यान से समझना विटामिन को, ये इंपॉर्टेंट है और हर साल इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है। शरीर को प्रतिरक्षा प्रदान करने वाले जटिल कार्बनिक पदार्थ होते हैं विटामिन। और दो कैटेगरी में इन्हें बांटा गया, जल में घुलनशील और वसा में घुलनशील। पेपर में सवाल आता है कि जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं, तो आपको जवाब देना है vitamin B and C. Vitamin B और सी जल में घुलनशील होते हैं और विटामिन ए, डी, ई, के ये होते हैं वसा में घुलनशील। वसा माने तेल या वसा, चिकनाई। तो इन सभी विटामिन्स को हमें पढ़ना है और मैं बहुत तेजी से इन्हें पढ़ाऊंगा, ध्यान से समझना बिल्कुल एकदम। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे विटामिन का नाम, नाम के बाद उसका स्रोत कहाँ से मिलेगा और फिर उसकी कमी से होने वाला रोग। विटामिन ए का नाम होता है रेटिनॉल। इसके स्रोत हैं अंडा, मक्खन, घी, मछली का तेल, यकृत, गाजर, हरी सब्जियां। और विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, यानी रात को दिखाई देना बंद हो जाना। और जीरोफ्थैल्मिया होता है, यानी आंख शुष्क हो जाना, सूख जाना। आंख शुष्क नहीं होनी चाहिए, यदि आंखें हमारी शुष्क हैं तो आंखों में जलन होगी, फिर आंखों में हमें आर्टिफिशियल टीयर डालना पड़ेगा, एक ऐसी आई ड्रॉप डालनी पड़ेगी जिससे हमारी आंखें गिल्ली रहें अंदर से और उनमें रगड़ ना लगे और जलन ना हो। तो यदि रात को दिखाई देना बंद हो गया, रतौंधी होगी, तो विटामिन ए की कमी से हुई, पक्की बात है। यदि जीरोफ्थैल्मिया हो गया, आपकी आंखें सूखती हैं अंदर से, तो भी आपके अंदर विटामिन ए की कमी है, ठीक है। विटामिन ए के बाद आता है vitamin D. Vitamin D, vitamin D का नाम है कैल्सीफेरोल। इसके स्रोत हैं सूर्य का प्रकाश, सुबह या शाम को आप सरसों के तेल की मालिश शरीर पे करो और धूप में आराम से घूमो या लेट जाओ, आपको विटामिन डी भरपूर मात्रा में उपलब्ध होगा। मक्खन, दूध, मांस, मछली का तेल, वृक्क, ये सब विटामिन डी के स्रोत हैं। और विटामिन डी की कमी से रोग हो जाता है रिकेट्स, जिसे कहते हैं सूखा रोग। हड्डियां खोखली हो जाती हैं, कमजोर हो जाती हैं। या फिर ऑस्टियोमलेशिया, यानी हड्डियां इतनी गलने लगती हैं, गलने, इसे कहते हैं ऑस्टियोमलेशिया, विटामिन डी की कमी से। उसके बाद आता है विटामिन ई। विटामिन ई को हम कहते हैं टोकोफेरोल। और विटामिन ई की कमी से कौन से रोग होते हैं, उससे पहले हम डिस्कस करेंगे विटामिन ई कहाँ से मिलेगा। स्रोत क्या है? अंडा, गेहूं, हरी पत्तियां, मांस। और इसकी कमी से होता है जनन क्षमता में कमी। जनन कह दो या प्रजनन कह दो, प्रजनन क्षमता घट जाती है। प्रजनन तो पता है आपको किसे कहते हैं, संतान उत्पन्न करने की क्षमता।
उसके बाद आता है विटामिन के, नेफ्थोक्विनोन। विटामिन के सोयाबीन से, टमाटर, हरी पत्तियां, यकृत और अंडा, इनसे प्राप्त होता है विटामिन के। और इसकी कमी से रोग होता है हीमोरेज। हीमोरेज को आप रुधिर स्राव कह सकते हैं। हीमोरेज का मतलब होता है चोट लगी और खून बहना रुक नहीं रहा है। यदि खून बहना नहीं रुक रहा है तो विटामिन किसकी कमी है? के की कमी है। ध्यान रखना, हीमोरेज कहते हैं इस रोग को। उसके बाद ये तो हो गए आपके वसा में घुलनशील विटामिन ए डी ई के। अब आते हैं जल में घुलनशील विटामिन बी और सी के बारे में बात करते हैं। विटामिन B one, <clears throat> vitamin B कई तरह का होता है, उसमें पहला है विटामिन बी वन, थायमीन इसका नाम है। अनाज के छिलकों में मिलेगा, फलियां, हरी सब्जियां, यीस्ट, मांस, दूध, यकृत। इसकी कमी से रोग होता है बेरी बेरी। स्किन पर, त्वचा पर, मुंह पर चकत्ते पड़ जाते हैं, कभी कभी सफेद रंग के चकत्ते भी पड़ जाते हैं, जिन्हें कहते हैं इस बच्चे के मुंह पे सीप हो रहे, तो वो सीप जो है व्हाइट व्हाइट से पैच हो जाते हैं स्किन पर, फेस पर। तो उसे जो है ना, वो जो हम आटा पिसवाते हैं अपना, आपने गेहूं अनाज को पिसवाया और छान लिया फिर उसे आटे को, और जो छिलके थे मैं ऊपर रह गए छलनी के, उन्हें अलग निकाल दिया, उसे आप कह रहे चोकर, उसी में ही तो विटामिन बी वन है। तो हमें जो है चोकर खाना बहुत जरूरी है। आटा कभी भी बारीक नहीं पिसवाना चाहिए, नहीं तो फिर मैदा ही खा लो। मोटा आटा होना चाहिए जिसमें छिलके भी हों, और कोशिश करो वो साफ हो, पर उसे छान के बनाने की जरूरत नहीं है यदि विटामिन बी वन आपको भरपूर मात्रा में चाहिए। उसके बाद करते हैं विटामिन बी टू की। विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन, हरी पत्तियां, यीस्ट, पनीर, गेहूं, यकृत, मांस। और इसकी कमी से रोग होता है किलोसिस। किलोसिस माने होठ फटना, बच्चों के होठ फटते हैं विटामिन बी टू की कमी से फटते हैं। ग्लोसाइटिस, ग्लोसाइटिस कहते हैं जीभ में सूजन, जिसे कहते हैं मुंह आ गया मेरा तो मुंह आ रहा जी, ठीक है। डर्मेटाइटिस का मतलब त्वचा का फटना, जैसे सर्दियों में फट जाती है ना त्वचा, तो विटामिन बी टू की कमी से होता है। अब आते हैं विटामिन बी थ्री पर। विटामिन बी थ्री पेंटोथेनिक अम्ल, स्रोत टमाटर, मूंगफली, यीस्ट, दूध, मांस, यकृत, अंडा, वृक्क। और इससे भी यदि विटामिन बी थ्री की कमी है तो उससे होगा डर्मेटाइटिस। क्या होगा? डर्मेटाइटिस, यानी त्वचा का फटना। उसके बाद आता है विटामिन B five. Vitamin B five को हम कहते हैं निकोटिनिक अम्ल। निकोटिनिक अम्ल स्रोत मांस, यकृत, यीस्ट, अनाज, दाल, मछलियां। ठीक है, मछलियां के जगह मछली भी लिख सकते हो, बड़ी सी है तो एक से ही काम चल जाएगा। और इसकी कमी से रोग होता है पेलाग्रा। पेलाग्रा जीभ व त्वचा पर पपड़ी जमने को कहते हैं पेलाग्रा। उसके बाद आते हैं विटामिन बी सिक्स पर।
विटामिन बी सिक्स का नाम होता है पायरिडॉक्सिन। इसके स्रोत हैं शुष्क फल, दूध, सब्जियां, अनाज, मांस, यीस्ट। और इसकी कमी से रोग होता है एनीमिया, जिसे हम कहते हैं खून की कमी, हीमोग्लोबिन की कमी, लोहे की कमी, डर्मेटाइटिस, त्वचा का फटना, वजन में कमी, ये सब विटामिन बी सिक्स की कमी से होता है। और विटामिन बी सिक्स के बाद हम पढ़ेंगे विटामिन B twelve. B twelve का नाम होता है साइनोकोबालामिन। इसके स्रोत हैं कच्चा यकृत, मांस, मछली, दूध, अंडा। और इसकी कमी से रोग होता है पार्निसस एनीमिया, जिसे कहते हैं प्राणासी रक्त अल्पता। यानी प्राणासी रक्त अल्पता का मतलब खून की इतनी कमी कि आदमी मर भी सकता है, मर जाएगा, इतनी कमी खून की है उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद आता है फोलिक अम्ल। फोलिक अम्ल भी एक विटामिन है। इसके स्रोत हैं हरी पत्तियां, यकृत, सोयाबीन, अंडा, गुर्दा, यीस्ट। और इसकी कमी से एनीमिया होता है। एनीमिया कहते हैं खून की कमी को या रक्त अल्पता को। उसके बाद आता है विटामिन सी। ध्यान से समझना, विटामिन सी को हम कहते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल। और विटामिन सी के स्रोत हैं खट्टे फल, जैसे संतरा, मौसमी, नींबू, जितने भी खट्टे फल हैं, हरी सब्जियां, रसीले फल, सब में विटामिन सी होता है। और विटामिन सी की कमी से रोग होता है स्कर्वी। स्कर्वी कहते हैं मसूड़ों से खून आने को। आप ब्रश कर रहे हो और आपके मसूड़ों से खून आ रहा, तो समझो विटामिन सी की कमी से है। आपको संतरा, मौसमी खाने पड़ेंगे, रसीले फल। और बाहर में भी कमी आ जाती है विटामिन सी की कमी से। तो प्रोचीका ख वी जय, जय रह गया, जय माने जल। जल तो हमारे शरीर का माध्यम ही है सारी क्रियाओं का, तो जल के बारे में तो पढ़ने की इतनी आवश्यकता नहीं है। अगली बात कर रहे हैं हम पोषण के प्रकार। पोषण तो आपको पता चल गया ना, पोषण, पोषण का मतलब भोजन ग्रहण करने का तरीका। पोषण का मतलब भोजन ग्रहण करना, पोषक तत्वों को ग्रहण करना। कितने पोषक तत्व पढ़े हमने? छह। प्रोचीका खबीज, प्रोचीका खबीज। पर यहां हम पोषण के प्रकार में डिस्कस करेंगे कि पोषण दो प्रकार का होता है, एक तो स्वयं पोषण, एक तो विषम पोषण। तो सबसे पहले बात करेंगे स्वयं पोषण की, या इसे स्वयंपोषी पोषण भी कहते हैं, या इंग्लिश में कहते हैं ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। तो स्वयं पोषण का मतलब हरे पेड़ पौधे अपना भोजन अपने आप बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, उन्हें तो बाहर से कुछ नहीं खाना पड़ता। तो स्वयं पोषण का मतलब होता है हरे पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, अतः ये स्वयंपोषी होते हैं। हरे पेड़ पौधों को कहते हैं स्वयंपोषी, या कुछ लोग कहते हैं स्वयं पोषी।
जो अपना खाना अपने आप बनाता हो। पर इसमें आपकी माताजी नहीं आएंगी। कभी आप अपनी मम्मी को कहो कि मेरी मम्मी तो स्वयं पोषी हैं जी, अपना खाना अपने आप बनाती हैं। तो अपना खाना अपने आप बनाती हैं का मतलब वे अपना खाना अपने आप पकाती हैं, सेकती हैं, तैयार करती हैं। ऐसा नहीं कि वे पैदा भी अपने आप कर रही है अपने खाने को, ऐसा तो नहीं कर रही ना, ठीक है। तो स्वयंपोषी या स्वयंपोषी कौन होते हैं? हरे पेड़ पौधे। वे क्या करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, सूर्य का प्रकाश और क्लोरोफिल, इन चार चीजों की उपस्थिति में ये C six H twelve O six क्या है? ग्लूकोज। एक तो ग्लूकोज बना और ऑक्सीजन गैस बनी। तो हरे पेड़ पौधे जब अपना भोजन बनाते हैं ना प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का रिएक्शन ही तो लिखा हुआ है, ठीक है। तो हरे पेड़ पौधे जब भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से अपना भोजन बनाते हैं तो वे अपना भोजन बना रहे हैं C six H twelve O six glucose बना रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। पर इसी के साथ साथ वे ऑक्सीजन भी तो बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? ऑक्सीजन, जो हमारे लिए जरूरी है, सारे जीवों के लिए जरूरी है। तो वे अपना भोजन बनाने के साथ साथ दूसरों का भला भी कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा हरे पेड़ पौधों के अलावा और भी दुनिया में ऐसी चीजें हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाती हैं। भाई हरे पेड़ पौधे तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके अपना भोजन अपने आप बनाते हैं ना, पर यदि आप स्वपोषी बैक्टीरिया की बात करो, बैक्टीरिया कहते हैं जीवाणु को, उन बैक्टीरिया को हम कहते हैं रसायन संश्लेषी बैक्टीरिया रस या कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया या रसायन संश्लेषी जीवाणु, और इन्हें जो है सल्फर बैक्टीरिया कहते हैं हम। सल्फर बैक्टीरिया ऐसे ही होते हैं। सल्फर बैक्टीरिया इसका एक एग्जाम्पल है, जैसे आयरन बैक्टीरिया है, हाइड्रोजन बैक्टीरिया है। ये अलग-अलग तरह के तीन बैक्टीरिया के यहाँ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं जो रासायनिक क्रियाओं के द्वारा अपना भोजन अपने आप ही बना लेते हैं, किसी को खाते नहीं मैं भोजन के रूप में। तो स्वपोषी पोषण का मतलब यह हुआ कि जो अपना भोजन अपने आप बनाते हों, उनमें हरे पेड़ पौधे हैं और रसायन संश्लेषी बैक्टीरिया हैं। यहाँ हरे पेड़ पौधों के बारे में ज्यादा जिक्र करेंगे हम, रसायन संश्लेषी बैक्टीरिया के बारे में ज्यादा जिक्र नहीं करेंगे। अब आते हैं नंबर दो पर। दूसरा पोषण का जो प्रकार है उसे हम कहते हैं विषम पोषण या विषम पोषी पोषण, या इंग्लिश में कहते हैं हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। जंतु, जंतु माने जानवर, ठीक है, अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते अपितु भोजन के रूप में दूसरे जीवों को खाते हैं, अतः जंतु विषमपोषी होते हैं। भाई जो भोजन अपना अपने आप बना रहे, जो अपना भोजन अपने आप बना रहे वे तो स्वयंपोषी हैं, हरे पेड़ पौधे और कुछ बैक्टीरिया। और जो अपना भोजन अपने आप नहीं बना रहे वे भोजन के रूप में दूसरे जीवों को खाएंगे, मजबूरी उनकी।
उन्हें कहते हैं विषमपोषी। तो स्वयंपोषी और विषमपोषी दोनों प्रकार के जीव या दोनों प्रकार का पोषण आपको पता होना चाहिए। अब हम बात करेंगे विषमपोषी जीवों के प्रकार की। विषमपोषी जीव वैसे तो कई प्रकार के होते हैं, जैसे शाकाहारी, पता है आपको, जो घास फूस साग सब्जियां ही खाते हो, शाकाहारी वे हैं, जैसे गाय भैंस बकरी। मांसाहारी कौन है? शेर चीता गिद्ध, ये मांस खाएंगे केवल। अपमार्जक या मृतोपजीवी कौन है? जो सड़े गले मरे हुए पदार्थों पे, कार्बनिक पदार्थों पे उगेंगे, जैसे कवक, फफूंद, कुकरमुत्ता, मशरूम, ये सब ना तो शाकाहारी है ना तो मांसाहारी है, सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों के ऊपर उगते हैं, हरे रंग के नहीं होते हैं। लगते हैं तो पौधों जैसे, पर हरे रंग के नहीं होते। हरे रंग के होते तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके अपना भोजन अपने आप बना लेते, फिर तो ये स्वयंपोषी होते। तो विषमपोषी जीवों के प्रकार पढ़ रहे हैं हम तो। परजीवी, परजीवी वे हैं जो दूसरों के ऊपर ही जीवित हैं, जैसे जूं है, जूं, अमरबेल है, एस्केरिस है, इन सब के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है। इसके अलावा कुछ बुक्स में लिखा हुआ है कि एक पांचवें प्रकार के भी विषमपोषी जीव होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं सर्वाहारी। आप लिखना चाहते हो तो लिख लेना अपने नोट्स में। सर्वाहारी उसे कहते हैं जो सब कुछ खाते हो। सब कुछ का मतलब जो वनस्पति यानी पेड़ पौधों को भी खाते हो और मांस को भी खाते हो, यानी जंतुओं को भी खाते हो, उन्हें कहते हैं सर्वाहारी। जैसे मनुष्य है, मनुष्य सर्वाहारी है ना। वैसे कुछ मनुष्य ऐसे हैं जो सिर्फ शाकाहारी हैं, पर कोई भी मनुष्य ऐसा नहीं है जो केवल मांसाहारी हो। साग सब्जी तो उसे खानी पड़ेगी, या तो मनुष्य शाकाहारी होगा या तो सर्वाहारी होगा। अब बात करते हैं संतुलित आहार की। संतुलित आहार ऐसा भोजन जिसमें सभी पोषक तत्व, कितने होते हैं पोषक तत्व बताओ, कमेंट में करके बताओ पोषक तत्व कितने होते हैं बताओ, जो हमारे लिए जरूरी है। ऐसा भोजन जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में उपस्थित होते हैं, यह सबके शरीर व आयु के अनुसार अलग-अलग प्रकार का हो सकता है। संतुलित आहार सबके लिए एक जैसा नहीं होता। छोटे बच्चों को प्रोटीन ज्यादा चाहिए, बड़े आदमियों को प्रोटीन कम चाहिए, पर प्रोटीन चाहिए सबको। छोटे बच्चों को चिकनाई ज्यादा चाहिए, बड़े आदमियों को चिकनाई कम चाहिए, पर चिकनाई चाहिए सबको। समझ रहे ना? प्रो ची का ख वी ज, ये छह पोषक तत्व हैं। शरीर की जरूरत के हिसाब से सबके लिए जितनी मात्रा चाहिए उतनी उतनी मात्रा उन्हें मिल जाए ना सारे पोषक तत्वों की, तो ऐसे आहार को, ऐसे भोजन को हम कहते हैं संतुलित आहार। अब बात करते हैं हम कुपोषण की। कुपोषण हालांकि हमने पहले भी पढ़ लिया, अभी थोड़ी देर पहले कुपोषण पढ़ा था। कुपोषण का मतलब होता है आहार में एक अथवा अधिक पोषक तत्वों की कमी से कुपोषण होता है। यदि हमारे भोजन में किसी पोषक तत्व की कमी है तो उस पोषक तत्व की कमी से ही होता है कुपोषण। जैसे शारीरिक शिथिलता, शरीर में कमी आ जाती है। कुछ कुपोषण तो ऐसा होता है कि शरीर में ही कुछ कमी आ गई, और कुछ कुपोषण ऐसे होते हैं जिसमें मानसिक शिथिलता, दिमाग में कमी आ जाती है। तो यदि हमें पोषक तत्व सही मात्रा में नहीं मिलेंगे, या तो हमारा शरीर कमजोर हो जाएगा या तो हमारा दिमाग कमजोर हो जाएगा। और पोषक तत्व भरपूर मात्रा में है तो हमारा शरीर भी स्वस्थ रहेगा और हमारा दिमाग भी तंदुरुस्त रहेगा, सब कुछ बढ़िया रहेगा। ठीक है, अगली बात करते हैं। चलो अगली बात है जंतुओं में विषम पोषण के पद। जंतुओं में विषम पोषण के पद, हमें पता चल गया कि जंतु, जानवर, एनिमल्स, ये सब विषम पोषी होते हैं। और सबसे बड़ा जानवर, सबसे बड़ा जंतु, सोशल एनिमल है मनुष्य। मनुष्य एक सामाजिक जंतु है, ठीक है, या सामाजिक प्राणी है यूं कह दो यदि ज्यादा रेस्पेक्ट चाहिए तो। तो बेटे जंतुओं में विषम पोषण के पद हैं पांच। कितने पद हैं? पांच पद हैं, जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है पांच पद। अंतर्ग्रहण, खाने का अंदर जाना शरीर के, पाचन, फिर उस खाने का पचना, फिर अवशोषण, पचे हुए खाने का अवशोषण होना। नंबर चार स्वांगीकरण, उस पचे हुए खाने का सही जगह पहुंच के विलीन हो जाना जिस हिस्से को जहां भेजना था। और मल विसर्जन, जो पचने के बाद खाना बचाए उसे शरीर से बाहर निकाल देना। इन सारी क्रियाओं को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखो यह है मनुष्य की आहार नाल में पाचन, और मनुष्य की आहार नाल में पाचन को हमें डिटेल में डिस्कस करना है, पर इसे मैं डिस्कस कराऊंगा अगली वीडियो में, क्योंकि बायोलॉजी में समझने का काम ज्यादा होता है और मुझे एक एक चीज को बहुत बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन करना है जिससे आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो, इसलिए बिल्कुल ध्यान से समझेंगे। इस वीडियो में तो हम इतना ही डिस्कस करेंगे और अगली वीडियो में हम इसके बाद डिस्कस करेंगे। सिर्फ आपको इतनी बात ध्यान रखनी है, ये मनुष्य की आहार नाल में पाचन अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपको एक बात ध्यान ये रखनी है कि आपको प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़ना है। यदि आप class 10 में हो तो आप class 10 की प्लेलिस्ट में घुस जाओ बस, और शुरू से आप एक एक वीडियो को देखते चले जाओ, पूरा सिलेबस साइंस का आपका कवर हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा। जो चीज मैं पढ़ाता हूँ उससे बाहर बोर्ड के एग्जाम में कुछ भी नहीं आएगा, चाहे आप किसी भी बोर्ड के हो, ठीक है। तो बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.